1-1-2014 को stock price थी और index था 1-1-2020 को stock price थी और index था 23 March 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब stock price थी और index था और current price है और index है यही figures चार्ट में देखते हैं अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले तीन, जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले चार, हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share Nifty से better है या नहीं जानी कि पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इंवेस्ट किये 6 साल बात 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में इंवेस्ट किये हुँ 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और करण्ट शेर इंवेस्टमेंट की value है 110014 के दिन 1 लाग रूपए Nifty 50 shares में इंवेस्ट किये 6 साल बाद 1120 के दिन Nifty 50 में इंवेस्ट किये हुए 1 लाग रूपए हो गए March 2020 में इस investment की value हो गई और करण Nifty 50 investment की value है निफ्टी में एप्रिसेशन ज़्यादा हुआ है इसलिए फर्स्ट पॉइंट निफ्टी ने जीत लिया है सेकंड पॉइंट शेर ने जीता थर्ड पॉइंट निफ्टी ने जीता ओवर्राल निफ्टी जीता यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वैल्ली हो गई होती एवडी के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया यह शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को 1,00,000 रुपीज इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे यह स्टोक में इंवेस्ट करे निफ्टी 50 स्टोक में इंवेस्ट करे या FD में इंवेस्ट करे यह शेर के और निफ्टी के annualized return percentage हमने देखे हैं वही return percentage अगर भविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा? झाल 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 झाल